अधिया राम मंदिर की प्राहर प्रतिष्ठा को लेका 36 गड़ में भी राम में वातबराण बना हुआ है रदेश सरकार की तरफ से विविन आईजन किया रही है इसे बीजेपी उत्सव के रूप में मनाने की तैयारी कर रही है वहीं साजा से बीजेपी विधायक इश्वर साहू भी रायपर के राम मंदिर में दर्फशन करने पहुँचे इस पर सौराज एक्सप्रेस से विधायक इश्वर साहू ने खास बातचीत की आईए सुनाते हैं 36 गड़ में बीजेपी की सरकार बन चुकी है और जिस तरह से राम मंदिर की प्रान पतिष्ठा की जा रही है राम में वातावरन है इश्वर साहू जी इन से सिधा चर्चा करेंगे जानेंगे अभी बहुत सारे आईजन हो रहे हैं सरकार की ओर से कैसा लग रहा है और पूरा राम में वातावरन बना दिया है बहुत संगरसा के बाद हमारे इंदुस्तान में हमारे गाम भगवान का मंदिर का निर्मान हुआ है लोगों में उत्सा है, बहुत संगरसा के बाद, ऐसा दिन आया है कि हम धन्या हो गए कि हमारे प्रभुराम सिर्याम जी का मंदिर निर्मान हुआ है. आपके छेत्र साजा में भी कुछ विशे सायोजन हो रहा है इस दवरान? जी, हर छेत्र में हर गाओं गाओं में भागवान का उत्सा मना रहा है. बहुत सारे टार्गेट भी दिये गे हैं, मुलब इनके ओर से बीजेपी के ओर से कि हर घरों में दिये जलवाना है या बहुत सारे कारेकम होना है. टो यह थे इस वर साहूजी इसा अप्कान है कि जिस तरह से पुरे चछत्तितर्म में उत्साओं का महौल है उसी तरह का महौल इनके छेत्र में भी देखने को मिलेगा कैमरा परसन गुपेंद के साथ सोराज एक्सपरेज के लिए रायपुर से दिलिप साह।